आज हम यहाँ देख रहे हैं विक्रांत विशाल है विराट है विहंगम है विक्रांत विशिष्ट है विक्रांत विशेद भी है विक्रांत केवल एक युद्ध पोत नहीं है ये 21 सदी के भारत के परिश्रम प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबधता का प्रमान है यदि लक्ष दुरंत है याक्राए दिगंध है समंदर और चनवतिया अनंत है तो भारत का उत्तर है विक्राणत आज़ादी के अमरत महोसव का अतुल्निया अमरत है विक्राणत अत्मंदिर पर होते भारत का अत्वितिया प्रतिबध है विक्राणत ये हर भारतिय के लिए घर्व और गव्रव का अन्मोल अउसर है ये हर भारतिय का मान स्वाभिमान बढ़ाने वाला अउसर है मैं इसके लिए हर एक देश वासी को बढ़ाई देता हूँ आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तक्निक से इतने विशाल एरक्राप केरियर का निर्मान करता है आज आएनेस विक्रांत ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरे समंदर की ये लहरे आहवान कर रही है अमर्त वीर पुत्र हो अमर्त वीर पुत्र हो द्रड़ पतिग्य सोच लो प्रसत्य पुन्य पंथ है प्रसत्य पुन्य पंथ है बड़े चलो बड़े चलो बड़े चलो साथियों इस अइतिहासिक्स अउसर पर मैं भारतिय नव सेना का कोचिन सिप्यार के सभी इंजीनियर्स वेज्ञानिकों और मेरे स्रमिक भाई भेनों का अब नंदन करता हूं जिनोंने इस सपने को साकार किया है क्यों इस बार स्वतंत्रता दिवस्पर मैंने लाल कीले से पंच प्रान का आवान किया और हमारे हरी जी ने भी इसका उलेक किया इन पंच प्रानों में पहला प्रान है विश्षीद भारत का बड़ा संकल्प दूसरा प्रान है गुलामी की मानचिकता का संपूर्ण त्याग तीसरा प्रान है अपनी विरासत पर घर्व चौथा और पांचवा प्रान है देश की एकता एक जुडता और नागरी करतव्य आयनेस विक्रांत के निर्मान और इसकी यात्रा में हम इन सभी पांच प्रानों की उर्जा को देख सकते हैं आयनेस विक्रांत इस उर्जा का जीवन संयत रहा है अभी तक इस तरह के एरक्राप केरियर केवल विक्सित देश ही बनाते थे आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विक्सित राश्ट की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है साथियों जनल परिवहन के छेत्र में भारत का बहुत गवरव मई इतिहास रहा है हमारी समरुद्ध विरासत रही है हमारे यहां नवकाओं और जहाजों से जुड़े स्लोकों में बताया गया है दिर्गी का तरणी ही लोला गत्वरा गामिनी तरी ही जंगाला प्लाविनी चैव धारीनी वेगीनी तथा यह हमारे सात्रों में इतना बर्र है दिर्गी का तरुनी लोला गत्वरा गामिनी जंगाला प्लाविनी धारीनी वेगीनी हमारे हां जहाजो और नौकाओं के अलग-अलग आकार और प्रकार होते थे हमारे बेदों में भी नौकाओं जहाजो और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्रा आते हैं वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ का डंका पूरे विश्व में बज़ता था छत्रपती वीर सिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ के दम पर ऐसी नवसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की निंद उड़ा कर रखती थी जब अंग्रेग भारत आए तो वो भारत ये जहां जो और उनके जरिये होने वाले व्यापार की ताकत से गबराए रहते थे इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ की कमर तोड़ने का फैसला लिया इत्याद गवा है कि कैसे उस समय ब्रिटीज संसद में कानून बना कर भारतिय जहांजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंद लगाए दिये गए थे भारत के पास प्रतिभाथी अनुभव था लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रुप से तयार नहीं थे हम कमजोर पड़ें और उसके बाद गुलामी के कालखन में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे अब आज हादी के अमरित काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है उस उर्जा को फिर से जगा रहा है साथियों आज 2 सितंबर 2022 की एतिहासिक तारिक को इतियास बदलने वाला एक और काम हुआ है आज भारत ने गुलामी के एक निशान गुलामी के एक बोज को अपने सीने से उतार दिया है आज से भारतिय नवसेना को एक नया द्वज मिला है अब तक भारतिय नवसेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी लेकिन अब आज से छत्रपति सिवाजी महराज से प्रेरित नवसेना का नया द्वज समंदर और आस्मान में लहरा आएगा कभी रामधारी सी दिनकर्जी ने अपनी कविता में लिखा था नवीन सूर्य की नई प्रभा नवीन सूर्य की नवीन प्रभा नमो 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 सुधंत्र भारत की द्वजा नमो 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 आज इसी द्वज बंदना के साथ मैं ये नया ध्वज नव सेना के जनक छत्रपती भीर सिवाजी महराज को समर्पित करता हूँ मुझे विश्वास है भारतिय की दाकि भावना से ओद्वज ये नया ध्वज भारतिय नव सेना के आत्मबल और आत्म सम्मान को नई उर्जा देगा साथ क्यों हमारी सेनाओं में किस तरह बढ़लावा रहा है उसका एक और अहम पक्ष मैं सभी देश वासियों के सामने रखना चाहता हूँ विक्रान जब हमारे समुद्री खेत की सुरक्षा के लिए उतरेगा तो उस पर नव सेना की अनेक महिला सैनिक भी तैनात रहेगी समंदर की अथा सक्ति के साथ असीम महिला शक्ति ये नए भारत की बुलंद पहजान बन रही है मुझे बताया गया है कि अभी नेवी में करीब छेसो महिला आफिसर्स हैं लेकिन हम इन्डियन नेवी ने अपनी सभी साखाओं को महिलाओं के लिए खोलने का फैसला किया है जो पामंदिया थी वो अब हट रही है जैसे समर्थ लहरों के लिए कोई दाइरे नहीं होते वैसे ही भारत की बेटियों के लिए भी अब कोई दाइरे या बंदन नहीं है आने वाले समय में ऐसे पराख्रम के लिए कितनी ही बेटियां आ गया आएगी दुनिया को अपनी शक्ती से परिचित करवाएगी नेवी की तरह ही तीनों ससस्त्र सेनाओं में युद्रक भुमिकाओं में महलाओं को शामिल किया जा रहा है उनके लिए नई जिम्यदारियों के रास्ते खोले जा रहे हैं मैंने एक बार पढ़ा था कि एक बार जब डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से किसे ने पूछा कि आपका व्यक्तित्व तो बड़ा शांति प्रिया है आपको बड़े शांति व्यक्ति लगते हैं तो आपको हतियारों की क्या जरूरत लगती है कलाम साहब ने कहा था शक्ति और शांति एक दूसरे के लिए जरूरी है और इसलिए आज भारत बल और बड़लाव दोनों को एक साथ लेकर चल रहा है मुझे भी स्वास है ससक्त भारत शांत और सुरक्षित विश्व का मार्ग प्रसस्त करेगा इसी भाव के साथ हमारे बहदूर जवानों को बीर सनानियों को आदर्पुर्वग उनका गर्व करते हुए आज के इस महत्वपुर्ण आउसर को उनकी वीरता को समर्पित करते हुए आप सबका मैं रदेश से बहुत बहुत धन्वात करता हूँ लेटेश अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए